नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन तिवारी और आप देख रहे हैं jyotishmantraa। जैसे कि आपको पता है कि सभी स्कूल्स में पीटी वन एग्ज़ाम मतलब पीरियडिकल टेस्ट वाले जो एग्ज़ाम होते हैं वो शुरू हो चुके हैं, लेकिन एग्ज़ाम के बाद जो रिजल्ट बनता है उससे बहुत माथापच्ची करनी पड़ती है, बहुत सारा कैलकुलेशन आपको करना पड़ता है। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं आपको कुछ ऐसी एक्सेल ट्रिक बता रहा हूँ, कुछ ऐसे एक्सेल के फार्मूले बता रहा हूँ जिसके थ्रू आप बहुत आसानी से बच्चों के रिजल्ट का कैलकुलेशन कर सकते हो। कैसे परसेंटेज निकालते हैं, कैसे सारे बच्चों के मार्क्स को ऐड करते हैं, किस प्रकार से पास और fail डिसाइड करते हैं। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसी में आती है कि बच्चा कौन सा पास है और कौन सा पास नहीं है, कितने सब्जेक्ट में उसे पास है, कितने सब्जेक्ट में वो पास नहीं है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो आज मैं आपको जो फार्मूले बताने वाला हूँ उसमें आप बहुत ईजिली तरीके से, बहुत ही बिना किसी कैलकुलेशन के, आप सिर्फ कमांड देना है और आपका सारा काम हो जाएगा। आपकी सारी जो स्कोर कार्ड है, जो आपका जो आपका कंसोलिडेटेड शीट है, वो सारी बन जाएगी, वो भी बिना मेहनत के। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने ये किसी स्कूल के टेन स्टूडेंट का डाटा लिया है। इस डाटा के हिसाब से मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से कैलकुलेशन करते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए, यहाँ लिखा है टोटल मार्क्स, मैंने लिखा टू फोर्टी। टू फोर्टी क्यों लिखा है? क्योंकि ये सिक्स सब्जेक्ट है और सारे सब्जेक्ट फोर्टी मार्क्स के हुए थे, फोर्टी मार्क्स का पेपर था, इसलिए टू फोर्टी आया। अगर आपने फिफ्टी, फिफ्टी का लिया है तो आपका थ्री हंड्रेड आएगा, अगर थर्टी का लिया है तो सिक्स थ्री एटीन वन एट्टी का आएगा। इस टाइप से जो भी आपके जितने जितने के मार्क्स लिए हों उस तरह से आप ऐड करके लिख दीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऐड करना है, मतलब जो स्टूडेंट वन है उसके सारे सब्जेक्ट मिला के कितने मार्क्स आए हैं, क्योंकि उसी से हम परसेंटेज निकाल पाएंगे। तो हम पहले मार्क्स ऐड करने का फार्मूला देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, टोटल जहाँ लिखा है टोटल के नीचे जाके आप क्लिक करेंगे, फिर ऊपर जो आपका फार्मूला बार है वहाँ पर जाएंगे, फिर लिखेंगे इक्वल, फिर लिखेंगे एस यू एम सम, फिर ब्रैकेट लगाएंगे, ये ब्रैकेट मैंने लगा दिया। इसके बाद जो इंग्लिश यानी फर्स्ट सब्जेक्ट जो भी आपका है वहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद लॉन्ग प्रेस करते हुए इसको आप ड्रैग कर देंगे आगे तक, यानी कि कंप्यूटर वाले यानी सिक्स सब्जेक्ट तक ड्रैग कर देंगे। आपके सेवन सब्जेक्ट है तो सेवन तक ड्रैग कर दीजिए और छोड़ दीजिए, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, वापस ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे और फिर क्लोज करने के बाद आप क्लिक कर दीजिए, ये क्लिक कर दिए, ये वन थर्टी सेवन ऐड हो गए। फार्मूला आपको एक ही बार लगाना है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके ये जो प्लस का साइन आ रहा है बगल में, इसी को नीचे तक आप ड्रैग कर देंगे तो सारे मार्क्स ऐड हो जाएंगे, यानी सारे दस बच्चों के जो मार्क्स है सभी सब्जेक्ट है वो ऐड हो चुके हैं। अब इसके थ्रू हमको क्या निकालना रहता है, परसेंटेज निकालना रहता है। अब मैं आपको बताता हूँ परसेंटेज कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो देखिए, परसेंटेज निकालने के लिए आप क्या करना है, परसेंटेज के नीचे वाला जो कॉलम है वहाँ पे जाएंगे, इसके बाद फिर एड यहाँ पे जो फार्मूला बार है वहाँ पे जाएंगे, फिर क्या करेंगे आप लिखेंगे इक्वल, इक्वल के बाद यहाँ पे देखेंगे कि आप किसका परसेंट निकाल रहे हैं, टोटल का। तो टोटल के ऊपर देखिए यहाँ लिखा आई, आई वाली जो आपका कॉलम है और फोर्थ आपकी रो है, तो यहाँ लिखेंगे आई फोर, तो ये होगा आई फोर, ठीक है, आई फोर आ गया। आई फोर में आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड का और डिवाइड कर देंगे आप टू फोर्टी से, मल्टीप्लाई हंड्रेड डिवाइड फोर्टी और टू फोर्टी, यही आपका फार्मूला होता है। और इसके बाद क्लिक कर देंगे, देखिए fifty seven point two eight आ गए। अब आप इसी को ड्रैग कर दीजिए यहाँ पे नीचे तक प्लस साइन को, तो ये पूरे आपके जो नंबर है वो आपके परसेंटेज में बन गए। सारे परसेंटेज भी आपको नहीं निकालना पड़ा, आपके सारे परसेंटेज आ गए। अब आता है पास और fail. ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि कैसे बच्चों को पास, देखो क्या होता है कि यह परसेंटेज देख के तो हम बहुत आसानी से बोल देते हैं कि बच्चा पास है कि fail है, लेकिन किसी किसी ऐसे बच्चे भी हैं जिसको कोई एक सब्जेक्ट में fail हो गया है तो भी उसके परसेंटेज अच्छे हैं, तो क्या आप उसको पास कर देंगे? नहीं। तो आपको पर्टिकुलर सब्जेक्ट में भी देखना पड़ेगा कि पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कौन बच्चा पास है कौन नहीं है, उस हिसाब से Pass fail डिसाइड करते हैं। यानी कुल मिला के हमको छः सब्जेक्ट में देखना पड़ेगा कि बच्चा कितने सब्जेक्ट में fail है, कितने में पास है, तब जाके उसको Pass fail करेंगे। अगर वो एक में fail है तो हम उसको fail मान लेंगे। जैसे जैसे भी आपके इधर स्कूल में चलता हो उसी जैसे हमारे स्कूल में क्या होता है, एक एक सब्जेक्ट में अगर बच्चा fail है तो उसको fail माना जाता है। तो हम इसी तरह से आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले ये Pass fail जहाँ लिखा है उसके नीचे वाले कॉलम में जाएंगे। इसके बाद वापस आप ऊपर फार्मूला बार पे जाएंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, पहले इक्वल लिखेंगे। इक्वल लिखने के बाद इफ़ वाला जो कमांड होती है, if command को यूज़ करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे। ब्रैकेट ओपन करने के बाद ए एन डी एंड वाला जो फार्मूला है वो लगाएंगे। इसके बाद फिर ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब ब्रैकेट ओपन करने के बाद आप आएंगे अपने फर्स्ट सब्जेक्ट के ऊपर। सब फर्स्ट सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, इंग्लिश। इंग्लिश के बाद 23 लिखा, उसको आप क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। तो देखिए जैसे आप 23 को क्लिक कर रहे हो तो ऊपर आ रहा है सी फोर लिखा हुआ। सी फोर यानी कि सी नंबर का जो कॉलम है और फोर्थ नंबर की रो है, इसलिए सी फोर लिखा आ रहा है। अब आप 40 में से कितने नंबर पे बच्चों को पास करने वाले हैं, तो 14 पे हम लोग 13 पे पास करते हैं। आप 14 पे कर सकते हो, 50 जो आपके ऊपर है। वैसे भी 33% पे बच्चा पास होता है, तो थर्टीन, थर्टी थ्री नंबर जो है 13 नंबर पे हो जाते हैं। तो मैं हमारे यहाँ बच्चों को हम 13 नंबर पे पास करते हैं अगर 40 का पेपर हुआ है तो। जैसे अगर पेपर 50 का होगा तो आप 17 पे पास कर देंगे, आपके ऊपर है, ठीक है। तो हमने क्या 13 पे पास कर रहे हैं, तो मैं लिख रहा हूँ C C four greater than or equal to thirteen, मतलब बच्चा 13 लाए या 13 से ऊपर लाए वो सभी में पास होगा। ये होगा मेरा फर्स्ट सब्जेक्ट के लिए। अब मैं कामा लगा दूंगा। अब मैं सेकंड सब्जेक्ट पे जाऊंगा। ये hindi लिखा है, इसको मैं क्लिक कर दूंगा। ये देखो ऊपर डी फोर लिखा आ गया। फिर से मैं greater than equal thirteen comma, ठीक है। फिर मैं अगले सब्जेक्ट पे जाऊंगा मैथमेटिक पे, इसको क्लिक करूंगा। ये देखिए ई फोर लिखा गया। फिर greater than equal thirteen comma, ठीक है। इसके बाद फिर मैं नेक्स्ट सब्जेक्ट यानी साइंस पे जाऊंगा, इसको क्लिक करूंगा, एफ फोर लिखा गया। फिर greater than equal thirteen comma, ठीक है। इसके बाद फिर मैं एस एस टी वाले पे जाऊंगा, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, जी फोर लिखा गया। फिर greater than equal thirteen comma, ठीक है। इसके बाद मैं कंप्यूटर यानी सिक्स सब्जेक्ट के ऊपर जाऊंगा, फिर ग्रेटर देन इक्वल थर्टीन, ठीक है। अब कामा नहीं लगाएंगे, अब हम ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। ये ब्रैकेट मेरा क्लोज होगा। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद कामा लगाएंगे, ठीक है। देखिए नीचे यहाँ पे लिखा आ रहा है वैल्यू इफ़ ट्रू, मतलब जो आपने फार्मूला लगाया है अगर वो ट्रू आ जाए, यानी बच्चे के नंबर जो आपने लिखे हैं उससे उसके बराबर या उससे ज़्यादा आ जाए, तो आप क्या करोगे, तो वही उसको हम पास करेंगे। तो हम लिख देते हैं पास। पास के पहले आपको क्या करना पड़ेगा, डबल डैश, इसके बाद यहाँ लिखेंगे आप Pass, फिर डबल डैश से इसको क्लोज कर दीजिए। ओके, इसके बाद आप लगा दीजिए कामा। ओके, इतना हो गया। अगर मान लीजिए देखिए फिर नीचे लिखा रहा वैल्यू इफ फॉल्स, यानी कि ये जो आपने फार्मूला लगाया वो गलत आ जाए, फार्मूला को बच्चा फुलफिल ना कर पाए, तो क्या करोगे आप, उसको fail बोलोगे। तो आप फिर से क्या करेंगे, डबल डैश लगाएंगे और लिख देंगे F A I L fail, फिर डबल डैश से इसको वापस क्लोज कर देंगे और बाद में आप ब्रैकेट लगा देंगे। आपका फार्मूला कंप्लीट हो गया और आप इंटर का साइन इंटर दबा देंगे। देखो बच्चा के पास क्या लिखा गया, पास लिखा गया, क्योंकि वो हर सब्जेक्ट में पास है। अब आपको सब में नहीं लगाना, फिर से वापस यहीं जाना है और ये इसको ड्रैग कर देना। ये ड्रैग हो गया और देखिए ये किसी में बच्चा पास हो रहा है, किसी में fail हो रहा है, किसी में पास, ऐसा हो रहा है। अब आपको चेक करना है कि आपका फार्मूला सही लगा कि नहीं। तो अब हम fail वालों को पकड़ लेते हैं। ये जो fail वाला बच्चा है, जाते हैं किसमें कम नंबर है उसके, देखिए यहाँ पे hindi में उसको ट्वेल्व नंबर आया। अगर मैं इस ट्वेल्व को फोर्टीन कर देता हूँ, देखिए बच्चा पास हो गए। अभी fail था, अब पास हो गए। अब चलिए एक पास वाले बच्चों को लेते हैं। ये पहले नंबर का बच्चा पास है, इसको fail करना है। तो देखिए यहाँ पे जैसे एसएसटी में फोर्टीन लिखा है, फोर्टीन को मैं कर देता हूँ टेन, ये मैंने टेन कर दिया तो देखिए fail आ गया। ठीक है, इस तरह से आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको एक फार्मूला यूज़ करना है और पूरा ड्रैग कर देना, फार्मूले को नीचे से ऊपर तक लगा देना, जितने बच्चे भी आपके स्कूल में आपकी क्लास में हो, और आप बिना किसी मेहनत के ये सारा कैलकुलेशन आप कर सकते हैं। अब यहाँ नीचे जैसे लास्ट में सब स्कूल के अल्फा जो स्कोर कार्ड है उसमें अलग अलग चीज़ें लिखी जाती है। हमने यहाँ पे नीड इंप्रूवमेंट लिख रखा है, यानी कौन से सब्जेक्ट में बच्चे को पढ़ाई की और ज़रूरत है। देख लीजिए कि किस सब्जेक्ट में उसके कम नंबर, जैसे यहाँ पे एसएसटी में कम नंबर है तो आप ये लिख दीजिए एसएसटी, यहाँ पे ये मैंने एसएसटी लिख दिया। एसएसटी में मतलब आपको बच्चे को ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, एसएसटी में बच्चे को ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए मैंने एसएसटी लिख दिया जिसमें कम नंबर बच्चे के हो। आपको लग रहा है कि किसी दो सब्जेक्ट में कम नंबर, जैसे यहाँ पे देखते हैं स्टूडेंट नंबर सिक्स को देखिए, स्टूडेंट नंबर सिक्स, इसमें इलेवन नंबर है और एक ट्वेल्व नंबर, दो सब्जेक्ट में कम आ रहे हैं। इलेवन किस में आ रहा है hindi में, ट्वेल्व किस में आ रहा है साइंस में। तो आप यहाँ क्या लिख देंगे, hindi, ये hindi लिख देंगे, कॉमा लगा के साइंस लिख देंगे। इसका मतलब ये कि दो सब्जेक्ट में बच्चों को और मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरह से आप कितने भी बड़े कैलकुलेशन हो, कितने भी सारे बच्चे हो, आप बहुत आसानी से अपना जो स्कोर कार्ड है, अपनी जो कंसोलिडेटेड शीट है वो बना सकते हो। आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत मदद मिलेगी। अगर इसमें किसी प्रकार की भी प्रॉब्लम जाती है तो आप कमेंट्स के थ्रू मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का पूरा कोशिश करूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए विषय के साथ, तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।